इस गेम का साइज 1.2 जीबी है। सुना, इसमें तेरा नेट जाएगा। देखो यार, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है, आपको अपने दोस्तों के साथ कहीं पर जाना है, आप किस चीज़ में जाओगे, कार में या बाइक में? मेरे को बोलोगे भाई मैं तो बाइक पे चलूंगा क्योंकि दोस्त निकम्मे होते हैं, गाड़ी की तो ऐसी की तैसी करके रख देंगे। लेकिन यार मजाक की बात नहीं है, बाइक पे मजा भी आता है। दोस्तों के साथ जाना है, bike is the best option. Family के साथ जाना है, car is the best option. देखो बाइक को हम कहीं पर भी रोक सकते हैं, जब मन किया चल सकते हैं, कहीं पर ट्रैफिक जाम है तो पतली गली से निकल भी सकते हैं। तो बेस्ट ऑप्शन है दोस्तों के साथ बाइक का ही। बाकी आपकी नज़र में कौन सी चीज़ सबसे बेस्ट है, बाइक या कार, कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताना। और एक जरूरी इंफॉर्मेशन, आप बोलते हो हम किस टॉपिक पर वीडियो बनाएं, कौन से गेम पर वीडियो बनाएंगे तो अच्छे खासे व्यूज आएंगे। इसको लेकर एक वीडियो आ रहा हूं आज शाम साढ़े पाँच या छह बजे के आसपास। थंबनेल देख के स्किप मत कर देना, देख लेना एक बार, मजा आएगा और आप लोग समझ जाओगे कि किस प्रकार आप गेमिंग टॉपिक ढूंढकर उन पर वीडियो बना सकते हो। तो भैया आज की वीडियो पर आते हैं। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए top five best car simulator games ले गया हूं, जिनको आप Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हो और हाई क्वालिटी के गेम्स हैं, बिल्कुल पीसी जैसी फीलिंग आएगी, लेकिन इंडियन गेम्स नहीं है। और एक गेम तो भाई 1.2 जीबी का है, इसमें तेरा नेट जाएगा लोंडे, देख लेना पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा। तो भैया कौन कौन से वो top 5 गेम्स है मैं थोड़ी देर में आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा, लेकिन उससे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करो, नीचे Instagram हैंडल दिखाई दे रहा है उसे भी फॉलो कर लो, वहां पर भी कुछ ना कुछ हम डालने लगे हैं, जाके फॉलो कर लेना। तो ज्यादा समय वेस्ट नहीं करते हैं, डायरेक्ट मैं आप लोगों को गेमिंग लिस्ट पे लेके चलता हूँ। लेकिन उससे पहले आपके according top 5 best car simulator game कौन से हैं कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताना। तो चलो चलते हैं। आज की हमारी लिस्ट में पांचवें नंबर पर जो गेम आता है उसका नाम है Electrical Car Simulator 2022 और इस गेम का साइज मात्र 145 एमबी है। साथ ही इस गेम को 4.0 रेटिंग पॉइंट्स मिले हैं आउट ऑफ 5, जो कि बेहतरीन है। और इस गेम को अब तक 5 लाख से ज्यादा यूजर ने डाउनलोड किया है और खेला है। ये गेम 16 मार्च 2022 को रिलीज हुआ था और इस गेम को खेलने के लिए आपके पास कम से कम एंड्रॉइड 4.4 वर्जन होना चाहिए। जैसा कि गेम के नाम से ही पता चलता है कि इस गेम के अंदर हम लोगों को इलेक्ट्रिकल गाड़ियां ड्राइव करने के लिए मिलने वाली हैं, तो रास्ते में आप लोगों को इलेक्ट्रिकल चार्जिंग पॉइंट्स भी देखने को मिलने वाले हैं। ग्राफिक्स की बात करें तो गेम के ग्राफिक्स ओसम टाइप के हैं जो आपको खेलते इसमें मजा देंगे। साथ ही इसमें आप लोगों को जबरदस्त टाइप का इंटीरियर देखने को मिल जाता है, बिल्कुल रियलिस्टिक इंटीरियर मिलता है। स्पेशली रात के टाइम इंटीरियर के अंदर जब लाइटें जलती हैं तो अलग ही मजा आता है। इसके अलावा आप लोगों को इस गेम के अंदर हर प्रकार के रास्ते मिल जाते हैं, फिर चाहे सिटी के हाईवे हो, गांव के छोटे छोटे कच्चे रास्ते हो या फिर प्रॉपर वे में ऑफ रोड हो, सब कुछ देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा स्टीयरिंग कंट्रोल की बात करें तो बाकी सिमुलेटर गेम्स की तरह तीनों प्रकार के स्टीयरिंग कंट्रोल, टिल्ट, एरो और स्टीयरिंग व्हील आप लोगों को मिलते हैं। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कैमरा एंगल्स मिलते हैं जो आपको गेम प्ले के दौरान मजा देंगे। लेकिन इस गेम की जो सबसे खास बात मुझे लगी है वो है रियल फिजिक्स। जब आपकी गाड़ी किसी चीज के साथ टकराती है तो भाई गाड़ी के अंदर डेंट पड़ जाता है। बाकी गेम्स की तरह नहीं कि बस डैमेज मिला, एक्चुअल में डेंट आप लोगों को देखने को मिलता है। मैप भी ठीक ठाक है, अच्छी खासी डिस्टेंस मिल जाती है, बोर नहीं होगे। साथ ही आप अपने ड्राइवर को नीचे उतार के उसको इधर उधर मूव भी करा सकते हो। टोटली मिलाकर कहूँ गेम जबरदस्त है, ट्राई कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर Google Play Store पर जाकर अपने कोमल हाथों से लिख के सर्च भी कर सकते हो, ट्राई कर सकते हो। एक सौ पैंतालीस एम बी है साइज। तो भैया चौथे नंबर पर जो गेम आता है उसका नाम है Real Car Parking 2। इस गेम का साइज मात्र तीन सौ चौरानवे एम बी है और एक मिलियन से ज्यादा यूजर ने इस गेम को खेला है और डाउनलोड किया है। इस गेम को खेलने के लिए भी आप लोगों को एंड्रॉइड 4.4 की जरूरत पड़ने वाली है। लेकिन इस गेम के साथ एक दिक्कत है कि गेम अभी बेटा वर्जन में है और पिछले एक साल से ये बेटा वर्जन में ही है, इसको फुली रिलीज ही नहीं किया गया और कब रिलीज किया जाएगा इसका किसी को पता भी नहीं है। दरअसल ये एक ऑनलाइन मल्टीप्लेयर गेम है जहां पर आप अपने दोस्तों के साथ खेल सकते हो और इस गेम के अंदर आप लोगों को बहुत सारे एडवांस फीचर देखने को मिलते हैं। जैसे आप अपने साइड वाली विंडोज होती हैं जो उनके शीशे ऊपर नीचे कर सकते हो। जब आप पार्किंग करोगे तो आप लोगों को पार्किंग सेंसर की आवाज सुनाई देगी। यहाँ पर आप लोगों को बहुत ज्यादा हाई क्वालिटी वाले ग्राफिक्स मिलते हैं जिनके अंदर आप लोगों को बहुत ज्यादा डिटेल देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आप लोगों को जो मैप मिलता है वो भी बहुत ज्यादा बड़ा है। अच्छी खासी रेसिंग गाड़ियां, स्पोर्ट्स गाड़ियां, हर प्रकार की गाड़ियां आप लोगों को इस गेम के अंदर मिलती हैं और हर प्रकार का रास्ता आप लोगों को इस गेम में मिल जाता है। टाइम रोटेशन होती रहती है और आप लोगों को डायनामिक वेदर भी देखने को मिल जाता है। यदि ड्राइविंग कंट्रोल की बात करें तो टिल्ट एरो और स्टीयरिंग व्हील आप लोगों को मिल जाते हैं। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कैमरा एंगल्स मिलते हैं और फिजिक्स भी अच्छा खासा है। मतलब एक तरह से कहूँ बहुत ही जबरदस्त गेम है। हालांकि बेटा वर्जन में है फिलहाल, जब फुली रिलीज हो जाएगा तो भाई one of the best car simulator game होने वाला है। तो इस गेम को भी आप जरूर ट्राई कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर Google Play Store पर जाओ, सर्च करो। तो भैया तीसरे नंबर पर जो गेम आता है उसका नाम है Petrolhead Traffic. इस गेम का साइज 1.2 जीबी है। सुना, इसमें तेरा नेट जाएगा और इस गेम को 4.4 रेटिंग पॉइंट्स मिले आउट ऑफ 5 जो कि बेहतरीन है। साथ ही इस गेम को 5 मिलियन से ज्यादा यूजर ने डाउनलोड किया है और खेला है। 25 जुलाई 2020 को एक गेम रिलीज हुआ था और इसको खेलने के लिए भी आप लोगों के पास एंड्रॉइड 4.4 होना चाहिए। ये तो लिख ही लो भाई, हर गेम में चाहिए। अब बात करते हैं इस गेम के कुछ बेहतरीन फीचर्स के बारे में। इस गेम में आप लोगों को मल्टीप्लेयर भी मिलता है और सिंगल प्लेयर भी मिलता है, आप अपने मन मुताबिक खेल सकते हो। इस गेम की ग्राफिक्स क्वालिटी औसम टाइप की है, बहुत ज्यादा अच्छे ग्राफिक्स मिल जाते हैं जिनमें अच्छी खासी डिटेल आप लोगों को देखने को मिलती है। बहुत बड़ी बड़ी सिटीज मिलती हैं जिनके अंदर आप लोगों को बंदे घूमते हुए भी दिखाई देते हैं। कई प्रकार के व्हीकल्स यानी कि गाड़ियां ड्राइव करने के लिए मिल जाती हैं अलग अलग टाइप की, जिनको आप अपने मन मुताबिक कस्टमाइज भी कर सकते हो। इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पर लिमिटलेस ड्राइविंग करने को मिलती है। मतलब इतना बड़ा मैप है कि आप लोग ड्राइविंग करते करते थक जाओगे, लेकिन भाई मैप खत्म नहीं होगा। डे नाइट रोटेशन देखने को मिलता है और तीनों प्रकार के आप लोगों को स्टीयरिंग कंट्रोल मिल जाते हैं। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कैमरा एंगल्स मिलते हैं। वैसे तो ये गेम काफी जबरदस्त है, मैं इसको दूसरे नंबर पर रखने वाला था, लेकिन भैया इसमें आपका इंटरनेट जाएगा तो मैंने इसे तीसरे नंबर पर रखा है।
साथ ही आप ड्राइवर को नीचे उतारकर उसकी मूवमेंट भी करा सकते हो और सारी ड्राइविंग आप लोगों को उसी के साथ करनी है तो कहीं दूर मत जाने देना, वरना विमल खा के आ जाएगा और फिर बेहोश हो जाएगा। मर्जी है आपकी, आपके पास अच्छा खासा नेट है तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है और साथ ही Google Play Store पर जाकर लिख के भी सर्च कर सकते हो। तो भैया आज के लिस्ट में दूसरे नंबर पर जो गेम आता है वो है बस सिमुलेटर इंडोनेशिया का छोटा भाई, जिसका नाम है Car Driving Online. इस गेम का साइज मात्र 269 एमबी है और इस गेम को 4.5 रेटिंग पॉइंट्स मिले हैं आउट ऑफ 5, जो कि बेहतरीन है। साथ ही इस गेम को अब तक एक मिलियन से ज्यादा यूजर ने डाउनलोड किया है और खेला है। 30 सितंबर 2022 को एक गेम रिलीज हुआ था और इस गेम को खेलने के लिए आप लोगों को एंड्रॉइड 4.4 की जरूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि एंड्रॉइड 5.0 आप लोगों के पास होना चाहिए। अब बात करते हैं इस गेम की कुछ फीचर्स के बारे में। तो ये एक ऑनलाइन गेम है, यहाँ पर आप अपने दोस्तों के साथ भी मिलकर खेल सकते हो। इस गेम में आप लोगों को हाई क्वालिटी के ग्राफिक्स मिलते हैं, लेकिन जो कलर सेचुरेशन है वो मुझे अच्छा नहीं लगता, थोड़ा सा पीलापन मुझे यहाँ पर ज्यादा लगता है। गाड़ियों की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर स्पोर्ट्स कारें, जो नॉर्मल गाड़ियाँ होती हैं, ऑफ रोड वाली गाड़ियाँ होती हैं, हर प्रकार की गाड़ियाँ मिल जाती हैं जिनको आप फुली कस्टमाइज भी कर सकते हो। यहाँ पर आप लोगों को बहुत ज़्यादा गेम प्लेइंग मोड्स मिलते हैं, भरमार है गेम प्लेइंग मोड्स की, खेलते खेलते थकोगे नहीं। इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पर अलग अलग कंट्री का मैप भी देखने को मिल जाता है, मतलब सिटी होती है जैसे अपनी दिल्ली का मैप भी आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप खेल भी सकते हो। तो आप यहाँ पर बोर नहीं होने वाले, इतनी बात तो कंफर्म है। अलग अलग प्रकार के कैमरा एंगल्स मिल जाते हैं जहां पर आप अपने मन मुताबिक अपनी गाड़ी को देख सकते हो, ड्राइवर को बाहर निकालकर उसको भी घुमा सकते हो और वो आपके लिए डांस भी करके आप लोगों को दिखा सकता है। साथ ही यहाँ पर आप लोगों को तीन प्रकार के स्टीयरिंग कंट्रोल मिल जाते हैं जो बाकी सिमुलेटर गेम्स में भी आप लोगों को मिलते हैं। तो आप इस गेम को एक बार जरूर ट्राई कर सकते हो। साथ ही इस गेम के अंदर आप लोगों को ऑफ रोड रास्ता भी मिलता है। गेम का नाम Google Play Store पर लिख के भी सर्च कर सकते हो या डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो भैया आज की लिस्ट में जो पहले नंबर पर गेम आता है उसका नाम है Car Simulator 2 और इस गेम का साइज मात्र तीन सौ उनतीस एमबी है। इस गेम को 4.5 रेटिंग पॉइंट्स मिले हैं आउट ऑफ 5, जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं। साथ ही इस गेम को अब तक 50 मिलियन से ज्यादा यूजर ने डाउनलोड किया है और खेला है। ये गेम 16 फरवरी 2019 को रिलीज हुआ था और इसको खेलने के लिए भी आपको एंड्रॉइड 4.4 की जरूरत पड़ने वाली है। देखो मैं अपनी बात करूं तो भैया मेरे को ये गेम बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड लगता है। इस गेम में आप लोगों को सब चीजें मैनुअल करनी पड़ती है। मान लो आपको गाड़ी के अंदर बैठना है तो आपको गाड़ी के विंडो के ऊपर एक बटन दिखाई देगा, उसके ऊपर क्लिक करना होता है तो विंडो ओपन हो जाएगी। फिर अंदर बैठते हो, फिर, फिर आपको विंडो बंद करनी पड़ती है, फिर आपको सीट बेल्ट पहननी पड़ती है, उसके बाद आप गाड़ी ड्राइव कर सकते हो। मतलब सब कुछ कॉम्प्लिकेटेड सा लगता है। लेकिन इस गेम में हम लोगों को हाई क्वालिटी के ग्राफिक्स मिल जाते हैं, बहुत बड़ा मैप देखने को मिल जाता है जहां पर हम ड्राइविंग करते समय बोर नहीं होंगे। लेकिन इस गेम की जो सबसे खास बात है, जो इस गेम की जान है, वो है इस गेम के मिशन। बिल्कुल जी टी ए 5 जैसे मिशन आप लोगों को यहाँ पर मिलते हैं, जैसे मिशन माफिया हो गया, किसी की किडनैपिंग करनी है या फिर कहीं पर गहनों की दुकान चोरी करनी है, लूटनी है, जो भी कह लो, जिसके बदले में आप लोगों को पैसे मिलते हैं और उन पैसों की मदद से आप गाड़ी, बंगला, गैराज कुछ भी खरीदना चाहो खरीद सकते हो। यहाँ पर आप लोगों को कई प्रकार की गाड़ियां मिलती हैं, लैम्बोर्गिनी जैसी स्पोर्ट्स गाड़ियां भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। अलग अलग प्रकार के कैमरा एंगल्स मिलते हैं और भाई तीन प्रकार के स्टीयरिंग कंट्रोल्स भी मिल जाते हैं। टोटली मिलाकर कहूँ one of the best car simulator game है। मेरे को तो समझ में नहीं आता क्योंकि मैंने इसे ज़्यादा नहीं खेला है, लेकिन भाई 50 मिलियन मायने रखता है, तो इसको जरूर ट्राई करना। तो भैया आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, अच्छी नहीं लगी तो भी लाइक करना, और भाई कोई सजेशन कोई क्यूरी तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताना। लेकिन जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना। तो मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।